नमस्कार, आप सभी को स्वागत करता हूं गुरुकुल the awesome knowledge channel में। आशा करता हूं आप सब स्वस्थ हैं और आप लोग की आध्यात्मिक उन्नति आगे बढ़ रही है। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट्स करें, ठीक है, और अपने दोस्त परिवार तक पहुंचाएं ताकि वो भी आध्यात्मिक मार्ग में जुड़ सके, मंत्र साधनाएं वगैरह कर सके। क्योंकि आप सभी को पता है इस चैनल में संपूर्ण सात्विक एवं दक्षिण मार्ग वैदिक साधना और तंत्र दक्षिण मार्ग के दिया जाता है, जिसको आपसे बहुत कुछ लाभ मिलता है। देखिए, आज मैं बताने वाला हूँ कि आप मंत्र साधना जब करते हैं उस समय आपको खान पान का ध्यान कैसे रखना है, किस प्रकार से आप खाएं, ठीक है, किस प्रकार से आपको रखना है। देखिए, मैं जैसे आपको बताता हूं कि हमारे जो ये प्रदेश है, हमारे जो इस एरिया है, इस एरिया में हर घर में डेली नॉनवेज बनता है, ठीक है। ये मुझे पहली बार जब मैं साधना शुरू किया, घर वालों को समझाने में बहुत दिक्कत हुआ था, क्योंकि हमारे इधर कुछ कुछ जगह पे मछली का भोग लगता है, कहीं पे पूजा वगैरह होता है उसमें भी जो चढ़ावा का रूप में कुछ मासा वगैरह वो सारे सब कुछ चढ़ावा होता है, यानी बलि प्रथा कुछ कुछ जगह पे है। तो ये सारे इधर का जितने भी सारे लोग इस प्रकार है, चाहे पूरे उड़ीसा में आप देख लो, हर जगह पे जो क्या है कि ये प्रकार की भोग में दिया जाता है मछली वगैरह ये सारे सब कुछ, ठीक है। तो ये हर घर में एक दिक्कत होता था, अगर कोई उसमें वेजिटेरियन बनता था उसको बहुत दिक्कत का सामना करना पड़ता था। तो मैंने मेरा पूरा सेटअप अलग लगाया, सब कुछ अलग लगाया, साइड में क्या किसी के साथ कुछ लेना देना नहीं है। मेरे को मैं व्रत वगैरह करता हूँ तो मेरी खान पान भी अलग बनता है और पूरी तरह से वो प्याज लहसुन वगैरह बनता है। अगर बाकी दिनों में देखो, साधना के समय में अगर आप विष्णु भगवान का या लक्ष्मी नारायण देव का या फिर और किसी का अगर साधना मंत्र जाप करना चाहते हैं तो उस समय आपको क्या है, संपूर्ण प्याज लहसुन भी नहीं खाना है, यानी प्याज लहसुन भी नहीं खाना है, और हनुमान जी की साधना में भी आप मत खाएं। अगर दूसरे दिन भी अगर आप कंप्लीटली आप उस चीज़ को पालन करते हैं तो सही है, अगर नहीं तो वरना खा सकते हो, क्योंकि हम बाहर उधर वगैरह जाते हैं तो हम प्याज लहसुन खाते हैं, लेकिन साधना के टाइम में जो राम जी के, हनुमान जी के और सारे लक्ष्मी नारायण साधना होते हैं उसमें नहीं खाते हैं। बाकी साधना में हम खा लेते हैं कभी कभी, कोई इसकी जो परहेज नहीं करते हैं। तो देखिए, आपको ये बात करना है, जब भी आप साधना करेंगे, मंत्र साधना का समय में जब भी आप साधना वगैरह करेंगे उस समय आपको क्या करना है, ज़्यादा तीखा मिर्च वाला ये सारे गर्म पदार्थ खाना नहीं है, तामसिक भोजन बिल्कुल भी नहीं करना है, शराब का सेवन नहीं करना है, कोई नशा पत्ती का सेवन नहीं करना है, ठीक है। ये सारे चीज़ नहीं करना है आपको, क्योंकि उसमें से आपकी अंदर की जो ऊर्जा होती है वो ऊर्जा थोड़ा ज़्यादा तेज़ उग्र होती है, इसलिए आपके अंदर में विभिन्न प्रकार की क्रोध, काम ये सारे चीज़ आते हैं, जिसको आपको साधना करने में बहुत दिक्कत होगी। क्योंकि मूलाधार, उस टाइम मूलाधार को संतुलित करना बहुत ज़रूरी है। मूलाधार को अगर संतुलित नहीं करेंगे तो आपकी बहुत बड़ी दिक्कत हो जाएगी। इसलिए साधना के समय में सुबह जब आप उठे, आप सुबह उठ के पूजा संपन्न सब कुछ आप स्नान आदि करके पूजा संपन्न करने के बाद आप थोड़ा सा कुछ सूजी का हलवा वगैरह ये सारी चीज़ खा सकते हैं, या फिर आपकी तबीयत के अनुसार कुछ खाना वगैरह खा सकते हैं। उसके बाद दोपहर को आप जो बिना प्याज लहसुन का खाना खाइए, राइस वगैरह दाल चावल जो खाते हैं कोई बात नहीं, शाम को भी। लेकिन बीच बीच में आप क्या करें, दूध पीते रहिए, क्योंकि उसमें से आपको थोड़ा बॉडी में एनर्जी मिलेगी और आपको अच्छा भी महसूस होगा। क्योंकि कुछ लोग बिल्कुल भी खाना छोड़ देते हैं ताकि साधना के वजह से तबीयत खराब होता है, ठीक है।
जो मैं आज भोग रहा हूँ। एक साल तक मैंने बहुत कुछ कठिन साधना की, जिसके वजह से मेरे खान पान सब कुछ एकदम पूरा एक डाइवर्ट हो गई। तो इसलिए धीरे धीरे मैं अपना ख्याल भी रख रहा हूँ, वो सारी चीज़ से थोड़ा दूर जाके अपना आप को संभाल रहा हूँ, ठीक है। क्योंकि साधना, मंत्र साधना तब तक चलती रहे, क्योंकि आपने ये भी देखा होगा महादेव की जितने भी सारे बड़े बड़े योगी हैं, हठ योग करते हैं, योग करते हैं, सब कुछ करते हैं, अपने शरीर को स्वस्थ रखते हैं, अपनी प्राण वायु सब उसको सब कुछ नियंत्रित करते हैं, तभी जाके वो उच्च कोटि साधना में सफल हो पाते हैं। अगर किसी का शरीर खराब रहा तो वो किसी तरह से किसी भी प्रकार की साधना नहीं कर सकता है ना। तो इसीलिए इस प्रकार से आप मदिरा का सेवन ना करें, मांसाहार का सेवन ना करें, और जो है साधना का टाइम है बिल्कुल भी तो नहीं। और प्याज लहसुन ये आपका ऊपर डिपेंड करता है, अगर इन तत्वों का कोई वैष्णव तत्वों का साधना करते हो तो उसमें प्याज लहसुन मत खाइए। और दूसरे साधना में आपके ऊपर डिपेंड करता है, अगर आपके लिए आपके घर में बन जाएगा तो अच्छी बात है, अगर नहीं तो जो है वही खाइए। लेकिन पहले दिन उपवास करें। साधना का जब आरंभ करेंगे पहले दिन आपको उपवास जरूर करना है, ठीक है। उपवास में आप फलाहार कर सकते हैं, सूजी हलवा वगैरह खा सकते हैं, ठीक है। और ये सारे चीज़, इतना भूखा रह के आपको कुछ करने की आवश्यकता नहीं है, उपवास करें। अंतिम दिन भी आप उपवास कर सकते हैं, बाकी दिन आप ना करें भी तो कोई दुविधा वाली बात नहीं है, ठीक है ना। तो यही है मंत्र साधना के समय ये खान पान का नियम मैंने बताया भाग 2 में। अगले ही और कुछ मैं बताऊंगा आपको। थर्ड में आपको शयन के बारे में बताऊंगा, और मैं चौथे बार में ब्रह्मचर्य के बारे में बताऊंगा, कैसे कैसे सब कुछ होगा, ठीक है ना। जय माता दी।